हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है AKS LAW CLASSES में। आज हम फिर आपके लिए लेकर आए हैं Labour Laws के mcq क्वेश्चन पार्ट 10। इससे पहले हम पार्ट फर्स्ट से लेकर के पार्ट 9 तक अपलोड कर चुके हैं, उन्हें आप प्लेलिस्ट में आकर ज़रूर देखें। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 181। मजदूरी भुगतान अधिनियम 1936 का प्रवर्तन विस्तारित है। ऑप्शन ए संपूर्ण भारत पर, ऑप्शन बी जम्मू और कश्मीर राज्य को छोड़कर संपूर्ण भारत पर, ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए संपूर्ण भारत पर। क्वेश्चन नंबर 182, मजदूरी भुगतान अधिनियम की धारा 21 संबंधित है। Option A appeal, option B अपराधों के विचारण में प्रक्रिया, ऑप्शन सी वादकरण का निषेध, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी अपराधों के विचारण में प्रक्रिया। क्वेश्चन नंबर 183, औद्योगिक नियोजन स्थायी आदेश अधिनियम 1946 सभी औद्योगिक संस्थापन में लागू है। ऑप्शन ए जो भारत संघ में स्थित हो, ऑप्शन बी जिनमें कि पूर्ववर्ती 12 महीनों के किसी भी दिन 100 या अधिक कर्मचारियों को नियोजित किया गया हो, ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी जिनमें कि पूर्ववर्ती 12 महीनों के किसी भी दिन 100 या अधिक कर्मचारियों को नियोजित किया गया हो। क्वेश्चन नंबर 184, मजदूरी भुगतान अधिनियम 1936 की किस धारा के अंतर्गत समुचित सरकार अपनी शक्तियों का प्रत्यायोजन कर सकती है? ऑप्शन ए धारा 13, ऑप्शन बी धारा 20, ऑप्शन सी धारा 22, ऑप्शन डी धारा 24। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी धारा 24। क्वेश्चन नंबर 185, औद्योगिक नियोजन स्थायी आदेश अधिनियम 1946 के अधीन प्रमाणकर्ता अधिकारी है। ऑप्शन ए श्रम आयुक्त, ऑप्शन बी जिला मजिस्ट्रेट, ऑप्शन सी राजस्व आयुक्त, ऑप्शन डी जिला जज। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए श्रम आयुक्त। क्वेश्चन नंबर 186, औद्योगिक नियोजन स्थायी आदेश अधिनियम 1946 के अधीन निम्नलिखित औद्योगिक संस्थापनों के संबंध में केंद्रीय सरकार को समुचित सरकार के रूप में माना जाएगा। ऑप्शन ए केंद्रीय सरकार के नियंत्रण के अधीन कोई संस्थापन, ऑप्शन बी रेलवे प्रशासन, ऑप्शन सी महापत्तन खान या तेल क्षेत्र का कोई संस्थापन, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 187, बालक श्रम प्रतिषेध और विनियमन अधिनियम 1986 की कौन सी धारा साप्ताहिक छुट्टी का प्रावधान करती है? ऑप्शन ए धारा 6, ऑप्शन बी धारा 8, ऑप्शन सी धारा 10, ऑप्शन डी धारा 12। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी धारा 8। क्वेश्चन नंबर 188, कारखाना अधिनियम 1948 को भारत के गवर्नर जनरल की स्वीकृति प्राप्त हुई। ऑप्शन ए 23 सितंबर 1948, ऑप्शन बी 23 अक्टूबर 1948, ऑप्शन सी 23 सितंबर उन्नीस सौ उनचास, ऑप्शन डी 23 अक्टूबर उन्नीस सौ उनचास। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए 23 सितंबर 1948। क्वेश्चन नंबर 189, बालक श्रम प्रतिषेध और विनियमन अधिनियम 1986 की धारा 10 संबंधित है किससे? ऑप्शन ए काम के घंटे और कालावधि, ऑप्शन बी निरीक्षक को सूचना, ऑप्शन सी आयु के बारे में विवाद, ऑप्शन डी स्वास्थ्य और सुरक्षा। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी आयु के बारे में विवाद। क्वेश्चन नंबर 190, कारखाना अधिनियम 1948 के अंतर्गत वयस्क शब्द से एक ऐसा व्यक्ति अभिप्रेत है जिसने पूरा किया है। ऑप्शन ए आयु का चौदहवां वर्ष, ऑप्शन बी आयु का सोलहवां वर्ष, ऑप्शन सी आयु का अठारहवां वर्ष, ऑप्शन डी आयु का बीसवां वर्ष। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी आयु का अठारहवां वर्ष। क्वेश्चन नंबर 191, कारखाना अधिनियम 1948 की धारा 92 संबंधित है किससे? ऑप्शन ए कतिपय रोगों की सूचना, ऑप्शन बी निरीक्षक को अवरोधित अवरोधित करने के लिए शास्ति, ऑप्शन सी अपराधों के लिए साधारण शास्ति, ऑप्शन डी कर्मकारों का अपराध। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी अपराधों के लिए साधारण शास्ति। क्वेश्चन नंबर नाइन वन नाइन्टी टू, कारखाना अधिनियम 1948 के अंतर्गत सुरक्षा अधिकारियों के कर्तव्य, अर्हताएं एवं सेवा दशाएं ऐसी होंगी जैसे कि विहित की जाएंगी द्वारा ऑप्शन ए श्रम मंत्रालय, ऑप्शन बी राज्य सरकार, ऑप्शन सी केंद्रीय सरकार, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी राज्य सरकार। क्वेश्चन नंबर 193, कारखाना अधिनियम 1948 के अंतर्गत कोई बालक किसी कारखाने में नियोजित या काम करने के लिए अनुज्ञात नहीं किया जाएगा। ऑप्शन ए किसी भी दिन साढ़े चार घंटे से अधिक के लिए, ऑप्शन बी रात के दौरान, ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों। क्वेश्चन नंबर 194, कारखाना अधिनियम 1948 की निम्नलिखित कौन सी धारा निरसित है? ऑप्शन ए धारा पिचानवे, ऑप्शन बी धारा अट्ठानवे, ऑप्शन सी धारा निन्यानवे, ऑप्शन डी धारा 100। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी धारा 100। क्वेश्चन नंबर 195, कारखाना अधिनियम 1948 के अंतर्गत मशीनरी निम्नलिखित में से किस आधार पर घेरेबंदी द्वारा सुरक्षित की जा सकती है? ऑप्शन ए बिजली के जनरेटर, मोटर या रोटरी कन्वर्टर का प्रत्येक भाग। ऑप्शन बी ट्रांसमिशन मशीनरी का प्रत्येक भाग। ऑप्शन सी किसी अन्य मशीनरी का प्रत्येक खतरनाक भाग। ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 196, जब तक अन्यथा उपबंधित ना हो कारखाना अधिनियम 1948 निम्नलिखित के कारखानों को कारखाने के को लागू होगा। ऑप्शन ए केंद्रीय सरकार, ऑप्शन बी किसी भी राज्य सरकार, ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों। क्वेश्चन नंबर 197, औद्योगिक न्याय निर्णय का अंतिम उद्देश्य है। ऑप्शन ए सामाजिक एवं आर्थिक न्याय, ऑप्शन बी सामाजिक एवं राजनैतिक न्याय, ऑप्शन सी राजनैतिक एवं आर्थिक न्याय, ऑप्शन डी सामाजिक आर्थिक एवं राजनीतिक न्याय। तो इसका सही उत्तर है सामाजिक एवं आर्थिक न्याय। क्वेश्चन नंबर 198, कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम पारित हुआ था। ऑप्शन ए 1922 में, ऑप्शन बी 1923 में, ऑप्शन सी 1924 में, ऑप्शन डी 1925 में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी 1923 में। क्वेश्चन नंबर 199, कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम की किस धारा में प्रतिकर शब्द को परिभाषित किया गया है? ऑप्शन ए धारा दो एक क में, ऑप्शन बी धारा दो एक ख में, ऑप्शन सी धारा दो एक ग में, ऑप्शन डी धारा दो एक घ में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी धारा दो एक ग में। क्वेश्चन नंबर 200, कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम के अंतर्गत नियोजन की अवधारणा में सम्मिलित है। ऑप्शन ए एक नियोजक, ऑप्शन बी एक कर्मचारी, ऑप्शन सी नियोजक की एक संविदा, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी।
क्वेश्चन नंबर 201, कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम के अंतर्गत आश्रित होने का प्रश्न है। ऑप्शन ए एक तथ्य का प्रश्न, ऑप्शन बी एक विधि का प्रश्न, ऑप्शन सी एक तथ्य तथा विधि का मिश्रित प्रश्न, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एक तथ्य का प्रश्न। क्वेश्चन नंबर 202, कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम के अंतर्गत बोनस है। ऑप्शन ए एक विशेषाधिकार, ऑप्शन बी एक लाभ, ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों। क्वेश्चन नंबर 203, कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम के अंतर्गत प्रतिकर अदा करने के संबंध में नियोजक का दायित्व निम्न शर्तों के अधीन है। ऑप्शन ए किसी कर्मचारी को हुई व्यक्तिगत क्षति, ऑप्शन बी ऐसी क्षति अवश्य ही एक दुर्घटना के कारण कारित हुई हो, ऑप्शन सी दुर्घटना नियोजक से उद्भूत एवं नियोजन के अनुक्रम में हुई हो, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 204, कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम के अंतर्गत कार्य करते समय आयुक्त है। ऑप्शन ए न्यायालय, ऑप्शन बी माध्यस्थ, ऑप्शन सी न्यायाधिकरण, ऑप्शन डी बोर्ड। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए न्यायालय। क्वेश्चन नंबर 205, कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम के अंतर्गत अजनबी व्यक्ति के विरुद्ध नियोजक के उपचार से संबंधित है। ऑप्शन ए धारा 7, ऑप्शन बी धारा 9, ऑप्शन सी धारा 11, ऑप्शन सी धारा 13। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी धारा 13। क्वेश्चन नंबर 206, औद्योगिक विवाद अधिनियम की धारा 2 के संबंधित है। ऑप्शन ए औद्योगिक विवाद, ऑप्शन बी उद्योग, ऑप्शन सी जबरी छुट्टी, ऑप्शन डी श्रम न्यायालय। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए औद्योगिक विवाद। क्वेश्चन नंबर 207, औद्योगिक विवाद अधिनियम की कौन सी धारा नियंत्रित उद्योग से संबंधित है? ऑप्शन ए धारा दो सी में, ऑप्शन बी धारा दो ई ई में, ऑप्शन सी धारा दो एफ में, ऑप्शन डी धारा दो जी में। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी धारा दो ई ई में। क्वेश्चन नंबर 208, कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम के अंतर्गत प्रतिकर आयुक्त शक्तियों का प्रयोग करने के लिए प्राधिकृत है। ऑप्शन ए शपथ पर साक्ष्य लेने के प्रयोजन के लिए, ऑप्शन बी गवाहों की उपस्थिति, प्रवृत्त करने के लिए, ऑप्शन सी दस्तावेजों एवं अन्य महत्वपूर्ण वस्तुओं को प्रस्तुत करने के संबंध में विवश करने के संबंध में, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 209, सामाजिक सुरक्षा उपाय है। ऑप्शन ए वे एक लोक कल्याणकारी राज्य के उद्देश्यों की पूर्ति की दिशा में महत्वपूर्ण कदम है। ऑप्शन बी वे कर्मकारों को इस योग्य बनाते हैं कि वे अपने काम व कौशल से अधिक सक्षम हो सकें। ऑप्शन सी उपरोक्त दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी उपरोक्त दोनों। क्वेश्चन नंबर 210, कर्मचारी प्रतिकर अधिनियम के अंतर्गत कौन आयुक्त की नियुक्ति के लिए प्राधिकृत है? ऑप्शन ए राज्यपाल, ऑप्शन बी राज्य सरकार, ऑप्शन सी केंद्र सरकार, ऑप्शन डी राष्ट्रपति। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी राज्य सरकार। तो अब तक हमने Labour Laws के टोटल 210 क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया है। आगे भी हम आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। आप हमारे चैनल को ज़्यादा से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और इससे पहले के जितने भी पार्ट हमने अपलोड किए हैं उनको आप प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। Thank you so much.